नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Four Jaw Chuck, जो LATHE MACHINE पर प्रयोग होने वाला एक इम्पोर्टेंट डिवाइस है और यह LATHE MACHINE ACCESSORY के अंतर्गत आता है। LATHE MACHINE ACCESSORY का प्रयोग हम LATHE MACHINE पर वर्क पीस और टूल को होल्ड या सपोर्ट करने के लिए करते हैं। जो Four Jaw Chuck है यह वर्क पीस होल्डिंग एसेसरी है और ये एक इंडिपेंडेंट चक होता है, मोर रिलायबल है और इसकी मदद से राउंड, स्क्वायर, रेक्टेंगुलर, हेक्सागोनल और इरेगुलर वर्क पीस या जॉब को हम आसानी से होल्ड कर सकते हैं और ये हमें हाई ग्रिपिंग पावर को प्रोवाइड करता है। जैसा इस डायग्राम में देखें आप, Four Jaw Chuck की मदद से स्क्वायर वर्क पीस को होल्ड किया गया है और इस डायग्राम में देखते हैं तो Four Jaw Chuck की मदद से इरेगुलर शेप के वर्क पीस को होल्ड किया गया है। अगर हम कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं तो ये इसकी एक बॉडी होती है जो स्टेनलेस स्टील का ये बना होता है, जो मटेरियल होता है इसका, और इसमें Four Jaw Four Jaw इसके अंदर लगे होते हैं one two three and four. और ये जो Four Jaw होते हैं ये रिवर्सिबल होता है, आप इनको रिवर्स कर सकते हैं, जिसकी मदद से हम वर्क पीस को इंटरनली या फिर एक्सटर्नली भी इसमें होल्ड कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ पर जो स्क्वायर जो होल इसमें नज़र आ रहा है, हम चक की की मदद से जो इसमें एडजस्टिंग स्क्रू होते हैं, तो इसमें चार एडजस्टिंग स्क्रू होते हैं, तो हम चक की की मदद से इंडिपेंडेंटली हर एक जा को एडजस्ट कर सकते हैं रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और जिससे क्या होगा कि चक के सेंटर से हम डिज़ायर्ड डिस्टेंस पर इसको एडजस्ट कर सकते हैं। और यही कारण है कि हम Four Jaw Chuck की मदद से इरेगुलर या इसेंट्रिक जॉब्स को भी प्रॉपरली होल्ड कर सकते हैं। और उसके बाद अगर हम इसेंट्रिकली लोकेटेड होल्स जो हमें राउंड वर्क पीस पर बनाने हैं बड़ी आसानी से बना सकते हैं, या कह सकते हैं कि हम Four Jaw Chuck की मदद से कंसेंट्रिकली और इसेंट्रिकली होल्स को ड्रिल कर सकते हैं, बोर कर सकते हैं, टैप कर सकते हैं। और इसका जो रियर साइड है वहाँ पर बात करते हैं तो इंटरनल थ्रेड उसमें बने होते हैं, जो स्पिंडल नोज है जिसमें एक्सटर्नल थ्रेड बने हैं इसके कोरस्पॉन्डिंग होते हैं, ताकि हम Four Jaw Chuck को जो स्पिंडल नोज होती है वहाँ पर इसको माउंट कर सकें। अगर आप देखें इस डायग्राम में तो ये जो headstock है, यहाँ पर स्पिंडल है, उसके आगे स्पिंडल नोज है, उसमें चक को माउंट किया गया है। तो इस प्रकार से इसकी कंस्ट्रक्शन होती है। अब बात करते हैं कि जो Four Jaw Chuck हम यूज़ करते हैं उसके कुछ एडवांटेज भी हैं, जैसा हमने डिस्कस किया कि इसकी मदद से हम रेगुलर या इरेगुलर जॉब को एक्सट्रीम प्रिसीजन के साथ इसमें होल्ड किया जा सकता है और ये हमें हाई ग्रिपिंग पावर को प्रोवाइड करता है। इसलिए Four Jaw Chuck के प्रयोग से हम वर्क पीस या जॉब पर हैवी कट लगा सकते हैं।
उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि जो Four Jaw Chuck है इसकी कुछ लिमिटेशंस भी हैं। अगर हम सेटिंग अप टाइम की बात करते हैं, जब हम वर्क पीस को होल्ड करते हैं Four Jaw Chuck पर, तो इसका जो सेटिंग अप टाइम है वो ज़्यादा होता है as compare to three jaw chuck. Three jaw chuck एक सेल्फ सेंट्रिक चक होता है। उसके बाद जो फाइन वर्क पीस या जो जॉब हैं वो सेटिंग के दौरान डैमेज हो जाती हैं, क्योंकि इसकी जो ग्रिपिंग पावर है वो ज़्यादा है, इसके कारण वो डैमेज हो जाती हैं। और जो Four Jaw Chuck है यह हैवी भी है और बल्कि भी है, तो इसको थोड़ा सा हैंडल करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है। लेकिन जो Four Jaw Chuck है इसे हम lathe machine पर तो इस्तेमाल करते ही हैं, साथ में इंडेक्सिंग हेड पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और एक प्रकार से यह नॉन सेल्फ सेंट्रिक एक्शन के कारण ये जो इंडिपेंडेंट चक है इसको हम हाईली कंट्रोलेबल है, इसको कंट्रोल करना एक प्रकार से अपनी डिज़ायर के अनुसार हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। और जो Four Jaw Chuck हैं वैसे तो ये सेल्फ सेंटरिंग भी अवेलेबल हैं, लेकिन उनकी जो ग्रिपिंग होती है वर्क पीस पे या स्टॉक पे बहुत ही पुअर होती है, तो इसलिए ज़्यादातर केस में Four Jaw इंडिपेंडेंट चक का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया lathe machine accessory के अंतर्गत आने वाले Four Jaw इंडिपेंडेंट चक के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।